प्यारे बच्चों, यह वीडियो कक्षा छह के लिए है, संस्कृत कल्प पाठ्य पुस्तक के वीडियो के इस भाग में आज हम लोग द्वादश पाठ के पश्चात त्रयोदश पाठ के बारे में जानेंगे। पाठ वर्णन के इस वीडियो में जैसा कि आप देख रहे हैं, इस पाठ के शीर्षक के नीचे सप्तमी विभक्ति और संबोधन के बारे में लिखा गया है। अर्थात इस पाठ में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है और इसमें संबोधन का भी प्रयोग है। संबोधन में हम लोग किसी को बुलाने या पुकारने के लिए उसके नाम के साथ हे तथा भो का प्रयोग करते हैं और संबोधन चिन्ह होता है। उसके पश्चात वाक्य लिखे जाते हैं। संबोधन को हालाँकि हिंदी कारक में कारक के रूप में नहीं माना जाता है, परंतु बुलाने पुकारने में एक विशेष प्रकार की स्थिति उत्पन्न होती है, जिस कारण से हम लोग इसे संस्कृत में संबोधन कारक के नाम से ही लिखते हैं। यह सिर्फ संज्ञा शब्दों के साथ में होता है। इसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाता है तथा प्रथमा विभक्ति के के प्रयोग में इसमें थोड़ा थोड़ा अंतर किया जाता है, क्योंकि जिसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन में जहाँ पुल्लिंग होता है उसमें विसर्ग नहीं लगता और जहाँ स्त्रीलिंग होता है उसमें द्विवचन के शब्द होते हैं तथा नपुंसक लिंग में भी अम की मात्रा नहीं लगाई जाती है। तथा सप्तमी विभक्ति सप्तमी विभक्ति इस, इसमें अधिकरण कारक का को हम लोग सप्तमी विभक्ति के नाम से से जानते हैं, क्योंकि जो हिंदी में अधिकरण कारक के के नाम से जाना जाता है, संस्कृत में वही सप्तमी विभक्ति होता है, क्योंकि इसमें सातवीं विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। अब है सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किन स्थितियों में किया जाता है, संक्षेप में इसके बारे में जानें। जब कर्ता किसी विशेष कार्य क्षेत्र में रहकर कोई काम को करता है या कर्ता के उस किसी विशेष खास स्थान पर होने की स्थिति का पता चलता है, यानी कि कर्ता किसी विशेष स्थान पर स्थित है या उपस्थित है, तो ऐसी स्थिति में जिस क्षेत्र में वह रहकर काम करता है या जहाँ पर वह उपस्थित होता है, वह शब्द अधिकरण कारक का शब्द कहलाता है और उस शब्द के साथ सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे वयम विद्यालय पठामः, हम लोग विद्यालय में पढ़ते हैं तो पढ़ने का काम हम लोग विद्यालय में करते हैं। तथा अगर कहेंगे खगाह वृक्षे निवसन्ति तो पक्षी पेड़ पर रहते हैं, तो पेड़ पर रहने का काम पक्षी करते हैं। और अगर यह कहेंगे कि वानरः वृक्षे तिष्ठति, बंदर पेड़ पर बैठता है, तो बंदर के बैठने की स्थिति का पता पेड़ पर चलता है, इस कारण से वृक्षे में और विद्यालय आदि शब्दों में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है।
जैसा कि देख रहे हैं, इस पाठ का शीर्षक है गणतंत्र दिवस। गणतंत्र दिवस गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस का समारोह यह प्रत्येक वर्ष हम लोग क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन हमारे हमारे भारत देश का संविधान 1950 ईस्वी में लागू हुआ था। 26 जनवरी को लागू होने के, के बाद हमारा देश विधिवत रूप में एक संवैधानिक दृष्टि में देश के रूप में उभर कर संसार के सामने आया था और इस कारण से हम लोग 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं। गणतंत्र दिवस के दिन दिल्ली में राजपथ पर राष्ट्रपति झंडा फहराते हैं तथा वहाँ विभिन्न प्रकार के परेड होते हैं, जिस परेड का दृश्य यहाँ इस चित्र में दिया गया है। आइए इस लेसन के डिटेल के बारे में जानते हैं। यह लेसन वार्तालाप से है, अर्थात बातचीत से है, जिसमें माता और पुत्री के बीच में शुरू शुरू में वार्तालाप है। पुत्री का नाम सुधा है और उसके पश्चात जब उसके पिता आते हैं तो वह पिता के साथ वार्तालाप करती है। इसमें पुत्री कहती है, हे माता, अद्य जनकः कुत्र गच्छति? कहती है पुत्री कि हे माता, आज पिताजी कहाँ जाते हैं? गच्छति मतलब होता है जाता है, लेकिन आदर सूचक शब्द है और जैसा कि हिंदी में जानते हैं कि आदर सूचक शब्दों के साथ में में बहुवचन की क्रिया का प्रयोग किया जाता है, इसलिए एक वचन में भी बहुवचन की क्रिया का प्रयोग करते हैं, इसलिए कहेंगे आज पिताजी कहाँ जाते हैं। माता कहती है, भो सुधे, भो सुधे मतलब अरे सुधा, सः तु देहली नगरे इंडिया गेट इति स्थानम गच्छति। वह तो दिल्ली नगर में इंडिया गेट नाम के स्थान पर जाते हैं। तो सुधा पूछती है किमर्थम, अर्थात किस लिए। इसके बाद माता कहती है, पुत्री सः तत्र गणतंत्र दिवसस्य समारोहे परेड इति द्रष्टुम गच्छति। माता कहती है, बेटी वह वहाँ गणतंत्र दिवस समारोह में परेड को देखने के लिए जाते हैं। सुधा कहती है, अम्बे यानी माँ, गणतंत्र दिवस गणतंत्र दिवस तु श्वः एव अस्ति। गणतंत्र दिवस तो कल ही है। जनकः कदा आगमिष्यति? पिताजी कब आएंगे?
तब माता कहती है, कन्ये सह स्व संध्या काले गृहम आगमिष्यति। बेटी, वह कन्या कन्या का प्रयोग किया जाता है, पुत्री का प्रयोग करते हैं, इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग, बाल्य का प्रयोग करते हैं, ये सभी का प्रयोग बेटी के के लिए किया जाता है। कहती है कि कन्या अर्थात बेटी, वह कल शाम के समय में घर आएँगे, ऐसा माता उन्हें कहती है। उसके बाद है अन्यद्यो जनका रात्रौ आगच्छति। दूसरे दिन पिता रात में आते हैं। तब पुत्री अपने पिता से पूछती है, भोजन का स्वागतम समारोह कदा समाप्तम अभवत्। हे पिताजी, स्वागत है, स्वागतम स्वागत है। समारोह कब समाप्त हुआ? समारोह कदा समाप्त समाप्त अभवत्, समारोह कब समाप्त हुआ? तब जनक अर्थात पिता बोलते हैं, बाले अद्य मध्याह्न काले एव। हम्म, बेटी आज दोपहर के समय में ही। तब फिर सुधा सुधा पूछती है, गणतंत्र दिव गण, गणतंत्र दिवस किमर्थम मन्यते? गणतंत्र दिवस किस लिए मनाते हैं, अर्थात गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं? किमर्थम का प्रयोग किस लिए या क्यों दोनों के लिए किया जाता है, तो दोनों में से कोई भी शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। गणतंत्र दिवस किस लिए मनाते हैं या गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं? तब जनक अर्थात पिता कहते हैं, अस्मिन् एव दिवसे जनवरी मासस्य षड्विंशति तारिकायां भारतस्य संविधानस्य घोषणा 1950 तमे वर्षे अभवत्। अस्मिन् एव दिवसे इसी दिन, अस्मिन् एव इसी दिवसे दिन, इसी दिन जनवरी महीने की 26 तारीख को, षड्विंशति 26 तारीख को भारत, भारतस्य संविधानस्य, भारत के संविधान की घोषणा सन 1950 ईस्वी वर्ष में हुई। घोषणा स्त्रीलिंग शब्द है इसलिए हुई होगा। तो पिता बताते हैं कि इसी दिन जनवरी महीने महीने की 26 तारीख को भारत के संविधान की घोषणा सन 1950 ईस्वी वर्ष में हुई। सुधा कहती है, हे पिता, गणतंत्र दिवसे देहली नगरे किम किम भवति? कहती है, हे पिता, गण गणतंत्र दिवस में दिल्ली दिल्ली नगर में क्या क्या होता है?
तब पिता कहते हैं, जनक, जनका अर्थात पिता कहते हैं, तस्मिन् समारोह तस्मिन् तस्मिन् समारोहे राष्ट्रपति गणमान्याः अतिथयः नेतारः च इंडिया गेट इति स्थाने विजय चौक नाम के स्थाने एकत्रिता भवन्ति। तस्मिन् समारोहे, उस समारोह में राष्ट्रपति यानी अर्थात राष्ट्रपति, गणमान्य अतिथि यानी सम्माननीय अतिथिगण, नेतारः नेता और नेतारः च और नेतागण इंडिया गेट नामक स्थान पर विजय चौक नाम के स्थाने विजय चौक इंडिया गेट नामक स्थान पर विजय चौक नामक स्थान पर एकत्रित यानी एकत्रित होते हैं यानी इकट्ठा होते हैं। हिंदी इस प्रकार से होगा। उस समारोह में राष्ट्रपति कोमा सम्माननीय मेहमान यानी अतिथिगण और नेतागण इंडिया गेट नाम के स्थान पर विजय चौक नामक स्थान पर इंडिया गेट जगह है, उसी के सामने में है विजय चौक चौक है तो वह इंडिया गेट नामक स्थान पर विजय चौक नामक स्थान पर एकत्रित होते हैं यानी इकट्ठा होते हैं। एकस्मिन् सुसज्जिते उन्नते मंचे राष्ट्रपति राष्ट्रध्वजस्य आरोहणं करोति। एक सजे हुए ऊंचे मंच पर, सुसज्जिते उन्नते मंचे, एक सजे हुए ऊंचे मंच पर स्टेज टाइप का बना होता है पहले से और बना हुआ है वह परमानेंटली, जहाँ पर कि झंडा फहराया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, तो वह वहीं पर राष्ट्र राष्ट्रपति झंडा फहराते हैं, वही है। एकस्मिन सुसज्जिते उन्नते मंचे, एक सजे हुए मंच पर राष्ट्रपति राष्ट्रध्वज का आरोहण करते हैं यानी राष्ट्रध्वज फहराते हैं। फिर सुधा पूछती है, भो तात, यह प्यार से अपने पिता को कहा जाता है, हे पिता, हे पिता यानी हे, ऐसे तात का मतलब प्रिय होता है, लेकिन इसमें यहाँ पर यहाँ पर पिता को को कहा गया है। तो हे पिता, राष्ट्रपति कति वादने आगच्छति? राष्ट्रपति कितने बजे आते हैं? पिता कहते हैं, पुत्री, राष्ट्रपति प्रातः काले नौ वादने राजपथम आगच्छति। बेटी, राष्ट्रपति सुबह के समय में नौ बजे राजपथ आते हैं। फिर पुत्री पूछती है, भोजन, भोजनक परेड इत्यस्मिन् किं भवति? कहती है, हे पिता, परेड इसमें क्या होता है? जो परेड के बारे में पूछती है, परेड इसमें, परेड कह के कोमा लिखेंगे, उसमें कहेंगे इसमें क्या होता है, परेड इसमें क्या होता है, इत्यस्मिन मतलब इसमें क्या होता है, इति मतलब इस होता है, इसे इसमें क्या हो, क्या होता है। फिर जनक यानी पिता कहते हैं सुधे यानी नाम कह के सुधा, परेड इत्यस्मिन् सैनिका पाद संचालनम कुर्वन्ति। परेड इसमें सैनिक पैदल मार्च करते हैं। तस्मिन उसमें यानी परेड में लोक नर्तका छात्रा च विविधानि नृत्यानि कुर्वन्ति। उसमें लोक नृत्य करने वाले लोग और छात्र विभिन्न प्रकार के नृत्य करते हैं। वही पिता बताते हैं कि परेड इत्यस्मिन् सैनिका पाद संचालनम कुर्वन्ति। परेड इसमें सैनिक पैदल मार्च करते हैं। तस्मिन उसमें लोक नृत्यका लोक नृत्य करने वाले लोग, छात्रा च और छात्र विविधानि नृत्यानि कुर्वन्ति विभिन्न प्रकार के नृत्य करते हैं। विभिन्नानां सांस्कृतिक कार्यक्रमाणाम आयोजनं भवति। विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन होता है, जो सभी चलती हुई गाड़ियों पर होता है झांकियों के रूप में। तो विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रदेश के, के लोग अपने अपने प्रदेशों की झांकियाँ निकालते हैं, उसी के बारे में कहा गया है। विभिन्नानां सांस्कृतिक कार्य कार्यक्रमाणाम आयोजनं भवति। विभिन्न विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन होता है। सैन्य युद्ध सैन्यायुध यानानि राजपथे जनपथे क्रमेण चलन्ति।
ये कहा है कि सैनिक शस्त्र गाड़ियाँ, शस्त्रों से लैस सैनिक शस्त्र गाड़ियाँ, टैंक सब भी होता है और बहुत सारे प्रक्षेपास्त्र सब भी होते हैं जो सबकी यानी मारक हथियार सब या सब ये युद्ध यान सब जो वाहन सब भी होता है, जो लड़ाकू विमान सब भी के, के तौर पर जो थल पर चलता है लड़ाकू यान सब, तो उस उसी को कहते हैं सैनिक सैनिक युद्ध से से लैस गाड़ियाँ यानी सैनिक शस्त्र गाड़ी। तो सैनिक शस्त्र गाड़ियाँ, सैन्य युद्ध यानानी, सैनिक सैनिक शस्त्र गाड़ियाँ राजपथ पर, जनपथ पर, पब्लिक पथ पर भी और पूरे मतलब घुमाया जाता है और मेनली राजपथ पर यानी नेशनल हाईवे जो सामने का है राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक आने का जो मेन हाईवे है, पहला हाईवे माना जाता है वह राजपथ, उस राजपथ पर और जनपथ पर क्रम से चलते हैं। सारे युद्धों, सैनिक युद्ध की गाड़ियाँ क्रम से चलती हैं। सैनिक शस्त्र गाड़ियाँ राजपथ पर, जनपथ पर क्रम से चलती हैं। वायुयानानि आकाशे विचरन्ति, हवाई जहाज आकाश में विचरण करते हैं अर्थात घूमते हैं। फिर पिता कहते हैं, अब अपने बारे में बोलते हैं क्योंकि रात्रि में आए हैं तो वह खुद के बारे में बतलाते हैं। पुत्री अहम क्लांता अस्मि, बेटी मैं थका हुआ हूँ। क्लांता मतलब होता है थका हुआ, क्योंकि दूर से आए हैं तो सफ़र करके तो कहते हैं अहम क्लांता अस्मि, मैं थका हुआ हूँ। अतः स्वपिमी, अतः यानी इसलिए सोता हूँ। स्व पुनः कथिष्यामि, कल फिर कहूँगा। शुभ रात्रि यानी गुड नाइट। और सुधा भी कहती है शुभ रात्रि। शुभ रात्रि रमे रजनी भी कहा जाता है, शुभ रात्रि भी, तो गुड नाइट को शुभ रात्रि कहती है। और इसके साथ यह पाठ समाप्त होता है। अपनी सुविधा के अनुसार से आप इस पाठ को सुने, समझें और इसके हिंदी अनुवाद को संस्कृत वाक्यों के साथ में अपने गृह कार्य उत्तर पुस्तिका में लिखें तथा अभ्यास के प्रश्नोत्तरों को हल करने का प्रयास करें। शब्दार्थ दिए हुए हैं, शब्दार्थ को पढ़े समझें ताकि आप उत्तर उत्तरों को हल करने में आपको सहायता मिलेगी। धन्यवाद।